हेलो एवरीवन, मैं हूं Akhtar Mansoori, director at Shrinkhla I A S, और मैं स्वागत करता हूं अलग अलग शहरों में हमारे बहुत सारे विद्यार्थी जो आज हमें ऑनलाइन ज्वाइन कर रहे हैं हमारे U P S C online foundation course में। आप सभी का स्वागत है और सभी से आज हम पहली क्लास में मिल रहे हैं। आज हमारी पहली कक्षा है और इस क्लास में बेसिकली हमारा जो आज का कार्यक्रम है उसमें हम आपसे थोड़ा सा बात करेंगे अपने कोर्स के बारे में। उसके अलावा हम बात कर रहे होंगे यूपीएससी के पैटर्न के बारे में कि आखिर किस तरह से ये परीक्षा प्रणाली यूपीएससी द्वारा डिजाइन की गई है, क्योंकि हम एकदम उस पड़ाव पर हैं जहां पर हम अपनी तैयारी को शुरुआत दे रहे हैं, या हम ये कहें कि हम वहां पर हैं जहां पर हमारी तैयारी के बारे में हमने सोचना शुरू किया था और अब हम प्रैक्टिकली या व्यवहारिक रूप से उसको आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। तो बहुत सारे विद्यार्थी जो आज ज्वाइन कर रहे हैं हमें, कुछ जिन्होंने हमारे कोर्स को ज्वाइन कर लिया है, परचेज कर लिया है, और कुछ जो आज डेमो क्लास के तौर पे हमें देख रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत और आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आग अगले एक वर्ष के दौरान जब हम इस कोर्स को आगे बढ़ा रहे होंगे, हमारी बहुत सारे टीचर्स की फैकल्टी टीम, जो विशेषज्ञ टीम है, जो दिल्ली और जे एन यू के जो प्रशिक्षित प्रोफेसर्स हैं, उनके द्वारा विभिन्न विषयों का अध्यापन किया जाएगा। इस पूरे कोर्स में आपको आपकी सफलता की तरफ अग्रसर करने में हम अपना थोड़ा सा योगदान करना चाहेंगे। चलिए हम बात करते हैं कि आखिर यूपीएससी ही क्यों, आखिर क्यों चुना आपने यूपीएससी, आखिर ये मोटिवेशन कहाँ से आया। थोड़ा सा हम इंटरैक्टिव होने की कोशिश करेंगे। साथ ही हम इस बारे में भी बात करेंगे कि आखिर यूपीएससी पैटर्न में या यूपीएससी की परीक्षा की तैयारी में आखिर ऐसा क्या है, आपको क्या मिलने वाला है, इसके इससे आपके भविष्य में क्या परिवर्तन होने वाला है। तो थोड़ा सा मोटिवेशन, थोड़ी सी तैयारी और थोड़ा सा हम आगे की जो दिशा है उसको तय करने का प्रयास करेंगे। आज की क्लास में बहुत सारी बातें करेंगे। हालांकि पढ़ाई के लिए तो हम जो हमारी सीरियस जो स्टडी है वो कल से हम प्रारंभ करेंगे, लेकिन आज हम इंट्रोडक्शन में अपनी जो इस introductory class में काफी सारी बातें ऐसी करेंगे जो कल से होने वाली पढ़ाई का एक आधार जरूर तय करने वाला है। आप हमारे कोर्स के बारे में जानते ही हैं कि हम जिस कोर्स के लिए आज यहाँ पर हैं वो कोर्स है U P S C foundation batch. U P S C foundation batch जो कि एक वर्षीय कार्यक्रम है और ये आपको ऑनलाइन माध्यम से उपलब्ध कराया जा रहा है। ऑनलाइन कोर्स के बारे में एक चीज आप जानते हैं कि या हम ये कहें कि आखिर हमको इस कोर्स को लाने की प्रेरणा कहाँ से मिली, क्योंकि हम अब तक देख रहे थे और आप सबने भी ऑब्जर्व किया होगा कि YouTube पर बहुत सारे टीचर्स जो हैं वो यूपीएससी की तैयारी करा रहे हैं। उनमें से कुछ टीचर्स बहुत अच्छे भी हैं।
इसी के साथ बहुत सारे ऑनलाइन कोचिंग्स जो हैं वो भी आपको कई तरह से UPSC की तैयारी करा रहे हैं, कुछ बहुत ही कम कीमत या बहुत कम फीस लेकर के और आपको ये पूरा कोर्स ऑफर कर रहे हैं जो एक साल, दो साल, तीन साल अनलिमिटेड लाइफ स्पैन के लिए आपको कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर हम एक चैलेंज जो है इसको महसूस कर रहे थे। तो हमारी जो Shrinkhla IAS की टीम है, हमने आपस में डिस्कस किया कि एक बहुत बड़ी चुनौती है विद्यार्थियों के सामने। विद्यार्थियों के सामने चुनौती है एक अच्छा कोर्स प्राप्त करने की। कई सारे विद्यार्थी ऐसे हैं जो आर्थिक रूप से उतने ज्यादा संपन्न नहीं है, तो वो कोर्सेज का जब चुनाव करते हैं तो उनका जो उनकी जो प्राथमिकता है वो सस्ते कोर्सेज के लिए होती है या ऐसे कोर्स जिसमें फीस बहुत कम ली जा रही हो। लेकिन इस दौरान उनके साथ कहीं ना कहीं कुछ गुणवत्ता कॉम्प्रोमाइज होने का जो संशय है वो बना रहता है। हम अपने कोर्स में इसी चीज को या इसी संशय को दूर करने का प्रयास करते हैं, लेकिन साथ में हम इस बात को भी ध्यान रखते हैं कि जो दिल्ली या इंदौर या जयपुर या इलाहाबाद या प्रयागराज जैसे शहरों में कोर्सेज जो उपलब्ध कराए जा रहे हैं ऑफलाइन कोचिंग्स में, वो बहुत ही महंगे हैं, बहुत अधिक फीस की रिक्वायरमेंट होती है। तो क्यों ना हम एक ऐसा कोर्स डिजाइन करें जो उन छात्रों के लिए उपलब्ध हो जो बहुत अधिक फीस दे पाने में सक्षम नहीं है, लेकिन गुणवत्तापूर्ण कोर्स चाहते हैं, जो किसी बड़े शहर में जाकर पढ़ पाने में सक्षम नहीं है किसी भी कारण से, चाहे वो आर्थिक हो चाहे वो घरेलू कारण हो। कई बार एक विद्यार्थी के जीवन में बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं, उन जिम्मेदारियों की वजह से वो घर छोड़ करके शहर तक नहीं जा सकता या दिल्ली और इंदौर या प्रयागराज जैसे शहरों में नहीं जा पाता। तो हमारा ये कोर्स एक्चुअल में उन विद्यार्थियों को ही टारगेट करता है या उन विद्यार्थियों की ही चुनौतियों को दूर करने के लिए लाया गया है। इस कोर्स में हमने फीस भी बहुत कम रखी हुई है। अन्य कोर्सेज की तुलना में जो ऑनलाइन माध्यमों में उपलब्ध है शायद उनसे थोड़ी बहुत ज्यादा या कम आपको दिखाई दे सकती है, लेकिन फिर भी हमारी फीस जो है, जैसे अभी आप जो कोर्स ज्वाइन कर रहे हैं वो सिर्फ पंद्रह हजार रुपयों में ही ज्वाइन किया जा सकता है। हालांकि ये हमने सिर्फ पच्चीस मई तक के लिए ही इस फीस को वैलिड रखा हुआ है, इसके बाद ये फीस बढ़ करके पच्चीस हजार रुपए हो जाएगी। आप यकीन करें ये बहुत ही कम फीस है। जिस गुणवत्ता की कक्षाएं हम आपको प्रदान करने वाले हैं, आप खुद महसूस करेंगे। हमारी जो फैकल्टी टीम है, जब आप उनसे एक एक करके मिलते जाएंगे, जब आप एक एक विषय समाप्त होने के बाद दूसरे विषय को शुरू होते हुए देखेंगे और विषय जब चलेंगे, तब आप अपने आप महसूस करेंगे कि इस कोर्स में जो आपको प्राप्त होने वाली सुविधाएं हैं, जो कोर्स में प्राप्त होने वाला स्टडी मटेरियल है और जो गुणवत्ता है हमारी कक्षाओं की, वो अन्य कोर्सेज की तुलना में काफी उत्कृष्टता रखती है। और इसी वजह से हमने फीस को यकीनन काफी कम रखने का प्रयास किया और हमने इसको सिर्फ पंद्रह हजार रुपया रखा हुआ है, ताकि वो विद्यार्थी जो आर्थिक रूप से उतने सक्षम नहीं है और जो घर में रह करके तैयारी करना चाहते हैं, उनको हम एक संपूर्ण गुणवत्ता वाला, एक पूर्ण प्रारंभिक परीक्षा, मेंस या मुख्य परीक्षा को कवर करने वाला एक बहुत ही उच्च गुणवत्ता का कोर्स उनको प्रदान कर सकें। तो हमारा मेन मोटिव ये है कि वो विद्यार्थी जो अब तक ऑफलाइन कोर्स की सुविधाएं नहीं ले पा रहे थे और जो ऑनलाइन कोर्सेज मजबूरी में परचेज कर लेते थे, लेकिन बाद में उनको ये समझ में आता था कि इसमें तो कोई क्वालिटी ही नहीं है या UPSC की जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने में ये कोर्स सक्षम नहीं है, हम उन्हीं चुनौतियों का समाधान आपके सामने लेकर के आए। जिन विद्यार्थियों ने इस कोर्स को ज्वाइन कर लिया है उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाइयां, और हम आगे इस कोर्स को आगे आपके साथ कंटिन्यू करेंगे। और जो विद्यार्थी अभी इसको डेमो क्लास के तौर पर देख रहे हैं उनसे भी मैं कहना चाहूंगा कि आप इस क्लास को देखिए, क्लास का थोड़ा सा असेसमेंट कीजिए और बहुत जल्दी पच्चीस मई से पहले अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो इसमें आपको ये डिस्काउंट का लाभ भी प्राप्त हो सकेगा। पच्चीस मई के बाद भी हालांकि हम पच्चीस हज़ार में आपको ये कोर्स देंगे, मगर फिर भी जब आपको पच्चीस मई के बाद ही लेना है या बा, बाद लेना ही है तो फिर क्यों ना पहले ले लिया जाए, डिस्काउंट का लाभ भी आप प्राप्त कर लेंगे। तो यहां तक तो बात है कि हम ये कोर्स ले करके क्यों आ रहे थे, लेकिन दूसरी बात यह है कि आखिर UPSC जिस एग्जाम का इतना ज्यादा महत्व है, इससे आपको क्या मिलने वाला है। जाहिर सी बात है कि अभी जिन छात्रों से मैं बात कर रहा हूं इनमें से बहुत सारे छात्र अभी अभी बारहवीं की परीक्षा पास करके आए हैं, कुछ छात्र हैं जो अपने कॉलेजेस के एग्जाम से अभी अभी फ्री हुए हैं, कुछ छात्र हैं जिन्होंने अभी अभी अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, और आप एक ऐसे मुकाम पर खड़े हैं जहां पर आपके सामने करियर को लेकर के एक बड़ा सा क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है कि अब आखिर आगे क्या करना है। क्या मैं प्राइवेट सेक्टर की तरफ चला जाऊं? बारहवीं के विद्यार्थी जो है वो सोच रहे हैं क्या मैं नीट दे दूं, जे ई ई की तैयारी कर लूं, ठीक है। और आपके सामने एक बहुत बड़ा विकल्प दिखाई देता है कि हमारे सामने सरकारी नौकरियों में से सबसे बड़ी जो सेवाएं हैं वो हैं UPSC के माध्यम से मिलने वाली भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय पुलिस सेवा, भारतीय राजस्व सेवा और अन्य जो अलाइड सर्विसेज हैं, सेंट्रल सर्विसेज हैं। वो आप जब इन सभी विकल्पों पर विचार करते हैं तो आप बहुत बड़े कंफ्यूजन में पहुंच जाते हैं, क्योंकि आप उस मुकाम पर हैं जहां पर आपको एक अच्छे मार्गदर्शन की जरूरत है ताकि आप अपने जीवन का सबसे महत्वपूर्ण निर्णय ले पाए। मैं आपकी थोड़ी सी यहाँ पर सहायता करने का प्रयास करूंगा, आपको थोड़ा सा मैं बताने का प्रयास करूंगा कि UPSC की सेवाएं अन्य विकल्पों से बेहतर कैसे हैं। अब देखिए, अगर आप किसी भी और परीक्षा की तैयारी करते हैं या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं जिसके माध्यम से आप किसी कोर्स में एनरोल हो जाएंगे, तो आप अपनी मेहनत तो कर ही रहे हैं, साथ में आप उस कोर्स में एनरोल होने के बाद फिर से एक लंबा समय उस कोर्स को कंप्लीट करने में लगाते हैं। और उसके बाद भी अगर आप प्राइवेट सेक्टर या कॉर्पोरेट सेक्टर में जा रहे हैं तो बहुत आजकल तो आप देख ही रहे हैं कि चांसेस कितने कम हो चुके हैं कि एक बेहतर जॉब या बेहतर रोजगार के अवसर आपको मिल पाए। लेकिन चलिए, अगर आप उस क्षेत्र में भी जाते हैं तो हम आशा करते हैं कि आप बहुत एक्सेल करेंगे, बहुत ऊंचाइयों तक जाएंगे। लेकिन अगर हम तुलनात्मक रूप से अध्ययन करें तो हमको पता चलता है कि UPSC आपको वो अवसर प्रदान करती है जो आपको एक करियर सेवा के तौर पर ऊंचाइयों तक या बुलंदियों तक ले जाने की क्षमता रखती है। Upsc ना केवल एक रोजगार का माध्यम है, ना केवल ये धन अर्जित करने का माध्यम है, बल्कि ये माध्यम है समाज को परिवर्तित करने का। और जब आप सामाजिक परिवर्तन की तरफ आगे जाते हैं तब आपको Upsc या इससे मिलने वाली सेवाएं आपके साथ आपको उस ओर और ज्यादा अग्रसर करने में सहायता करती हैं। क्यों? क्योंकि इनमें है बहुत सारी अथॉरिटी जो सरकार आपको देती है। आपने अक्सर ऑब्जर्व किया होगा अपने आसपास बहुत सारी सामाजिक समस्याएं, बहुत सारी आर्थिक समस्याएं, कई तरह की राजनीतिक समस्याएं, आपको बहुत सारे चैलेंजेस दिखाई देते होंगे। लेकिन कई बार आपको ये लगता होगा कि मैं इनमें परिवर्तन करूं कैसे, मैं कैसे सब कुछ सुधार दूं। ये सब सुधारने का अवसर ही आपको Upsc देती है। जाहिर सी बात है, सैलरीज एंड पर्क में इसका कोई मुकाबला ही नहीं है। ठीक है, सर्वोच्च स्तर की सेवाएं हैं, आपको समाज में सम्मान, प्रतिष्ठा ये सब इसके साथ मिल रहा होता है और साथ ही मिलता है वो अवसर कि आप जो समस्याएं देख रहे हैं उन समस्याओं को दूर कर सकें। तो सामाजिक परिवर्तन का माध्यम बनने के लिए आपको Upsc एक अवसर प्रदान करता है। अब सरल सी बात है कि जब इतनी बड़ी या इतने बड़े उद्देश्य के साथ आप तैयारी करेंगे और Upsc जैसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जो सबसे कठिनतम परीक्षाओं की श्रेणी में आती है, तो फिर आपको इस परीक्षा को या इस परीक्षा की प्रणाली को बहुत अच्छे से समझने की आवश्यकता है। क्योंकि जब तक हम बहुत अच्छी तरह से किसी परीक्षा की प्रणाली को समझते नहीं हैं तब तक हम उस परीक्षा की तैयारी को उतने टारगेटेड वे में नहीं कर पाते हैं। तो हम थोड़ा सा देखेंगे कि परीक्षा की प्रणाली एक्चुअल में क्या है, परीक्षा किस तरह से हम, परीक्षा का जो सिलेबस है वो कैसा है, परीक्षा का पैटर्न क्या है, इस बारे में जानने की थोड़ी सी कोशिश करेंगे। तो हम देखते हैं कि आ, हमारा जो Upsc का परीक्षा पैटर्न है, ठीक है, ये आपको पता है कि Upsc का जो एग्जाम है ये असल में आधिकारिक तौर पर दो स्तर का एग्जाम है, लेकिन व्यवहारिक स्तर पर यह तीन स्टेज का एग्जाम है। जैसे आप जानते हैं ना कि हम सामान्य तौर पे ये जानते हैं कि भाई इसमें क्या है, ये प्री है प्लस मेंस है प्लस इंटरव्यू है, तो ये तो तीन स्टेज का एग्जाम है। लेकिन वास्तविकता यह है कि Upsc अपने आधिकारिक प्रपत्रों में मेंस और इंटरव्यू को एक चरण मानती है, यानी ये दूसरा चरण और ये पहला चरण। इस तरह से प्रारंभिक परीक्षा का पहला चरण जो आपको मदद करता है मुख्य परीक्षा के लिए क्वालिफाई करने में। प्रारंभिक परीक्षा असल में एक स्क्रीनिंग टेस्ट होती है। स्क्रीनिंग टेस्ट का मतलब यह है कि एक छटनी प्रक्रिया की तरह है, जिसमें जो लाखों विद्यार्थी जो Upsc का फॉर्म हर साल भरते हैं उनमें से बहुत सारे विद्यार्थियों को अलग कर दिया जाता है जो कि कट ऑफ मार्क्स क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, और कट ऑफ मार्क्स क्वालिफाई करने वाले विद्यार्थियों को चयनित कर लिया जाता है ताकि वो मुख्य परीक्षा और साक्षात्कार वाले चरण में प्रवेश कर पाएं। मुख्य परीक्षा जो है ये व्यवहारिक तौर पर एक अलग से परीक्षा है। जैसे मैंने बताया कि आधिकारिक तौर पर तो ये मेंस और इंटरव्यू एक इंटीग्रेटेड स्टेज मानता है यूपीएससी, लेकिन व्यवहारिक तौर पर मेंस की परीक्षा अलग है और मेंस क्वालिफाई करने को इंटरव्यू देने का अवसर मिलता है, जिसको हम पर्सनैलिटी टेस्ट के नाम से भी जानते हैं, व्यक्तित्व परीक्षण के नाम से भी जानते हैं। मुख्य परीक्षा पर जाने से पहले हम थोड़ा सा प्रारंभिक परीक्षा के बारे में जानकारी ले लेते हैं। देखिए, मुख्य प्रारंभिक परीक्षा में आपको दो प्रश्न पत्रों के माध्यम से आपका एग्जामिन किया जा एग्जामिनेशन होता है, टेस्ट होता है, जिसको हम सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक और सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के नाम से जानते हैं। दोनों ही ऑब्जेक्टिव टाइप्स होते हैं, यानी कि दोनों में ही मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, जिनकी संख्या प्रथम प्रश्न पत्र में सौ होती है, इसमें हंड्रेड एमसीक्यूज होते हैं, जबकि द्वितीय प्रश्न पत्र में इनकी संख्या अस्सी होती है, यहां पर भी एमसीक्यूज होते हैं। ठीक है, पहले पेपर में प्रत्येक प्रश्न यानी सौ प्रश्नों में से प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक दिए जाते हैं। इस इस प्रकार से जो पूर्णांक बनता है, टोटल मार्क्स बनते हैं, वो दो सौ हो जाते हैं। जबकि सेकंड पेपर में प्रत्येक प्रश्न के लिए दो पॉइंट पाँच मार्क्स दिए जाते हैं और इस तरह से जो पूर्णांक बनता है वो दो सौ इसका भी हो जाता है, जबकि प्रश्न संख्या यहाँ पर अस्सी है। और दोनों ही प्रश्न पत्रों को करने के लिए आपको दो घंटे का समय दिया जाता है और दोनों में ही निगेटिव मार्किंग या नकारात्मक अंकन होता है। नकारात्मक अंकन वन थर्ड होता है, यानी कि अगर आप तीन प्रश्न गलत करते हैं तो सही प्रश्नों में से एक प्रश्न आपका कट जाता है या उसके अंक खत्म हो जाते हैं, या ये सीधे सीधे आप मान लें कि जो दो अंक मिल रहे हैं उनका वन थर्ड जो है प्रत्येक गलत उत्तर के साथ माइनस होता जाता है। तो निगेटिव मार्किंग है। निगेटिव मार्किंग ही इस पूरी परीक्षा प्रणाली की सबसे विशेष बात है, क्योंकि निगेटिव मार्किंग से केवल गंभीर अभ्यर्थी ही इस परीक्षा में क्वालिफाई कर पाता है। जैसे हम सामान्य रूप से देखते हैं कि कोई स्टेट सर्विस एग्जाम होती है जहां पर निगेटिव मार्किंग नहीं है, या कोई छोटी मोटी परीक्षा है जहां पर निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो तुक्के लगा करके या गेस करके और बच्चे उसमें क्वालिफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं अगर निगेटिव मार्किंग नहीं है तो गुणवत्ता जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाती है। लेकिन यहाँ पर एग्जाम जो है वो कंप्लीटली मेरिट बेस्ड है, यानी जो जितना ज्यादा काबिल है वो उतने ज्यादा सही उत्तर कर पाएगा, क्योंकि निगेटिव मार्किंग से उसको गलत उत्तर के बदले नकारात्मक अंकन की भी संभावना यहाँ पर बनी रहती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि हमारा जो पेपर वन और पेपर टू है यूपीएससी के प्रीलिम्स का, G S paper one, G S paper two, दोनों को मिला करके चार सौ अंकों का पेपर होता है। लेकिन ध्यान क्या रखना है कि जनरल स्टडीज पेपर टू असल में एक क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है। आपका जो फाइनल मेरिट बनता है वो पेपर वन के माध्यम से बन रहा होता है, जो जीएस का पेपर है। पेपर टू एक्चुअल में सी सैट का पेपर है, जिसको हम सामान्य तरीके से सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट कहते हैं। और पेपर वन जनरल स्टडीज है, जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी जैसे विषय शामिल होते हैं, जिनको हम आगे विस्तार से उसकी चर्चा करने वाले हैं।
तो इस तरह से यहाँ पर ये जो दूसरा पेपर क्वालिफाइंग है सी सेट का, इसमें आपको सिर्फ तैंतीस परसेंट मार्क्स लाने होते हैं। तैंतीस परसेंट के बाद आप इसको क्वालिफाई कर लेते हैं और यदि आप इसको क्वालिफाई करते हैं तभी आपके पहले पेपर के अंकों को मेरिट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि अगर आप प्री में सेकेंड पेपर को तैंतीस परसेंट मार्क्स के साथ क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो आप प्रीलिम्स में भले ही पेपर वन में कितने अच्छे मार्क्स ले आए, आप प्रीलिम्स की मेरिट में शामिल नहीं किए जाएंगे। तो यहाँ पर प्रथम प्रश्न पत्र जहां आपको मेरिट में शामिल करने की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, सेकंड पेपर है इसको क्वालिफाई करने के दृष्टि से, ताकि आपको मेरिट में कंसीडर किया जाए, अदरवाइज आपका कंसीडरेशन ही नहीं होने वाला है। तो इस बात को भी हमें ध्यान में रखना है। मुख्य परीक्षा में अगर हम देखें तो मुख्य परीक्षा में आपको दिखाई देगा कि इसमें दो पेपर तो पेपर ए और बी के नाम से आते हैं, जिनमें पहला प्रश्न पत्र जो है वो अब देखिए यहाँ पे थोड़ी सी मैं इसका इंट्रोडक्शन या प्रारंभिक परिचय बता दूंगा आपको कि मुख्य परीक्षा UPSC की जो है ये वर्णनात्मक प्रकृति की होती है। यानी यहाँ पर आपको एक प्रश्न पत्र दिया जाता है जिसमें बहुत सारे प्रश्न होते हैं और इनका उत्तर आपको वर्णनात्मक शैली में लिखना होता है या निबंधात्मक शैली में लिखना होता है, यानी आपको उत्तर लिखने होते हैं। जबकि प्रारंभिक परीक्षा में आपको क्या करना था, सिर्फ सही उत्तरों का चयन करना होता था। यहाँ पर आप उत्तर लेखन कर रहे हैं और यही बात तो आपने सुनी होगी ना कि UPSC को क्वालिफाई करने के लिए उत्तर लेखन अभ्यास सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक्चुअल एग्जामिनेशन तो यही है। एक्चुअल एग्जाम जो है ये मुख्य परीक्षा ही है, यहीं से आपको फाइनली I A S I P S के लिए चुना जाता है। इसी के बाद आप इंटरव्यू देते हैं। अगर आप इसी को क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो इंटरव्यू तक पहुंचने का मौका ही नहीं मिलेगा, और अगर इंटरव्यू तक पहुंचने का मौका नहीं मिल रहा है तो जाहिर सी बात है कि आप एग्जाम से बाहर हो रहे हैं और फिर से आपको प्रारंभिक परीक्षा से पूरी प्रक्रिया को शुरू करना होगा। तो यहां पर हम देख रहे हैं कि आपको कुल मिलाकर के नाइन पेपर्स मिल रहे हैं। एक लंबे समय अंतराल के दौरान आपको ये पेपर्स करने होते हैं। ये परीक्षा सामान्य तौर पर पांच से छह दिन चल रही होती है। लगातार आपको प्रतिदिन दो पेपर अटेंड करने होते हैं, अटेम्प्ट करने होते हैं। पेपर ए और पेपर बी, जिसमें से पेपर ए जो है ये कंपलसरी इंडियन लैंग्वेज का पेपर है। अब क्योंकि आप और हम या मेरी अंडरस्टैंडिंग में आप सभी हिंदी भाषी राज्यों से आते हैं, क्योंकि हमने हिंदी माध्यम का कोर्स ज्वाइन किया हुआ है, तो जाहिर सी बात है कि आप हिंदी माध्यम राज्य से ही होंगे। तो हम पेपर ए के लिए हमेशा हिंदी कंपलसरी का चयन करते हैं, हिंदी विषय का चयन करते हैं। दूसरी तरफ आपको पेपर टू देना होता है, यह भी एक कंपलसरी विषय है जिसमें अंग्रेजी भाषा का पेपर आपके सामने आता है और आपको अंग्रेजी भाषा के प्रश्न पत्र के उत्तर लिखने होते हैं। ये दोनों ही पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर के होते हैं, इनमें भी इनके भी मार्क्स आपको मेरिट में नहीं जोड़े जाते हैं, क्वालिफाइंग होते हैं।
ठीक है। और इसके बाद शुरू होती है, इन दोनों प्रश्न पत्रों के बाद शुरू होती है आपकी असली मुख्य परीक्षा, जिनके अंक आपकी मेरिट में जुड़ते हैं, जिनमें से पहला ही पेपर जो है ये निबंध का होता है। निबंध के पेपर में एक सौ पच्चीस एक सौ पच्चीस अंक के दो निबंध आपको लिखने होते हैं और कुल अंक इसके लिए ढाई सौ आपको दिए जाते हैं। ठीक है, ढाई सौ यानी दो निबंधों में मिलने वाला प्रश्न, दो निबंधों के लिए मिलने वाला अंक, यानी एक सौ पच्चीस का एक निबंध, एक सौ पच्चीस का एक निबंध। निबंध वर्तमान में आपके फाइनल चयन में या फाइनल सिलेक्शन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रखता है, क्योंकि निबंध असल में एक कौशल है। निबंध यदि आपको लिखना आता है तो बहुत अच्छे अंक आप लेकर के आएंगे, और यदि आप निबंध का पेपर अच्छा नहीं कर पाते तो निबंध के पेपर में मिलने वाले अंकों में रेंज बहुत व्यापक होती है या ब्रॉड रेंज होती है, यानी अंक बहुत कम स्तर से लेकर के काफी अच्छे स्तर तक मिलते हैं विद्यार्थियों के बीच में। तो अगर आप बाकी पेपर्स में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और निबंध आपने खराब कर दिया है तो आपका चयन रुक सकता है। और जबकि आपने बाकी पेपर्स में अगर थोड़ा बहुत एवरेज भी किया हुआ है और निबंध में बहुत अच्छा किया है तो निबंध आपकी मदद करता है आपकी रैंक को बेहतर बनाने में, आपके सिलेक्शन में। तो निबंध का पेपर अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है वर्तमान तैयारी में। दूसरी तरफ फिर हम जी एस में जाते हैं तो आपको जी एस के चार पेपर्स अटेंड करने होते हैं, G S one, G S two, G S three और जी एस फोर। चार पेपर अटेम्प्ट करते हैं आप और ये प्रत्येक पेपर तीन घंटे में करने होते हैं, जिनके लिए ढाई सौ ढाई सौ अंक यानी दो सौ पचास marks for each paper आपको प्रदान किए जा सकते हैं। ये सभी पेपर जनरल स्टडीज के विभिन्न विषयों से संबंधित है, जैसे G S one history geography से संबंधित है, जी एस टू पॉलिटी से संबंधित है, सोसाइटी I R से संबंधित है, जी एस थ्री जो है वो टेक्नोलॉजी एंड इकोनॉमिक्स से संबंधित है, एनवायरमेंट से संबंधित है, और जी एस फोर एथिक्स का पेपर होता है, एथिक्स इंटेग्रिटी एंड एप्टीट्यूड का पेपर होता है। साथ ही UPSC की परीक्षा में हम एक ऑप्शनल सब्जेक्ट भी चुनते हैं। जब हम तैयारी करते हैं तो हमें एक वैकल्पिक विषय भी चुनना होता है। आप जब UPSC का नोटिफिकेशन देखेंगे तो वैकल्पिक विषयों की एक लंबी सीरीज आपको मिलेगी, उनमें से कोई भी विषय आप चुन सकते हैं, किसी तरह का कोई बंधन नहीं होता है, आप उनमें से कोई भी विषय चुन सकते हैं। ऐसा भी नहीं है कि आपके ग्रेजुएशन से उस सब्जेक्ट का मिलना जुलना जरूरी होता है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। आपने ग्रेजुएशन में किसी भी विषय के साथ अपनी डिग्री की हो, आप इन इस सूची से कोई भी विषय चुन करके और मुख्य परीक्षा दे सकते हैं। तो इस तरह से आपको ढाई सौ ढाई सौ ढाई सौ अंकों के दो अन्य पेपर भी अटेम्प्ट करने होते हैं, जो एक्चुअल में आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट के ऑप्शनल वन और ऑप्शनल टू का पेपर होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि आपका जो टोटल मार्क्स बन रहे होते हैं, ठीक है, वो बन रहे होते हैं कितने, सत्रह सौ पचास।
यहाँ पर आप हिंदी में भी इसको देख सकते हैं, सत्रह सौ पचास अंक। और जब आप सत्रह सौ पचास अंकों में से इतने अंक ले आए कि आप उस साल की मेरिट को क्वालिफाई कर पाएं या जो मिनिमम कट ऑफ है उसको क्रॉस कर पाएं, तो फिर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और जब आप इंटरव्यू में जाएंगे तो आपसे दो सौ पचहत्तर अंकों के लिए इंटरव्यू लिया जाएगा, जिसमें लाए गए अंकों को मुख्य परीक्षा में प्राप्त अंकों के साथ मिला करके और एक फाइनल मेरिट बनाई जाती है। और इस फाइनल मेरिट के आधार पर तय होता है कि आप I A S, I P S, I R S या विभिन्न प्रकार की सेंट्रल सर्विसेज में से किस में ज्वाइन करने वाले हैं, किसके लिए आपको रिकमेंड किया जा रहा है। तो ये हमारा एक सामान्य सा पैटर्न है जिसके माध्यम से हम UPSC की तैयारी को समझ सकते हैं। अब थोड़ा सा, अब मुझे उम्मीद है कि आप पैटर्न पूरी तरह से समझ गए होंगे, फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो हम इंटरैक्टिव सेशन में हैं, आप हमें कमेंट करके और अपने क्वेश्चंस या अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। ठीक है, तो हम उसका भी जवाब देने के लिए तैयार हैं। चलिए हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और हम वर्तमान प्रणाली जो UPSC की है उसमें आखिर सिलेबस में किन किन विषयों को कितना महत्व दिया गया है इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। चलिए, जो हमारा पहला, अभी जो हम पहली बात करने वाले हैं वो है प्रारंभिक परीक्षा की वर्तमान प्रणाली के बारे में। और इसमें हम देखेंगे कि प्रारंभिक परीक्षा में आखिर सिलेबस के या किन विषयों को सिलेबस में शामिल किया गया है। देखिए, अगर हम पेपर वन देखें, आपको मैंने अभी अभी बताया कि प्रारंभिक परीक्षा में दो पेपर होंगे। पहला पेपर जीएस के नाम से आएगा, सामान्य अध्ययन पेपर वन, और दूसरा जीएस टू यानी सामान्य अध्ययन पेपर टू, जो एक्चुअल में सी सेट का पेपर है। पहले हम प्रथम प्रश्न पत्र को देखते हैं, सामान्य अध्ययन, जिसके पाठ्यक्रम में आपको सबसे पहले दिखाई दे रहा है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सामयिक घटनाएं, यानी current affairs of national and international importance. Current affairs के लिए सामान्य तौर पर हम तैयारी के लिए क्या करते हैं? तैयारी के लिए हम विद्यार्थियों से अपेक्षा करते हैं कि वो दैनिक समाचार पत्र पढ़ेंगे, ठीक है, अब प्रश्नों एक बच्चों के सामने एक प्रश्न होता है कि आखिर कौन सा न्यूज़पेपर यूपीएससी के लिए या यूपीएससी की तैयारी के लिए पर्याप्त माना जा सकता है। आप बहुत स्पष्ट रहें कि आपको एक नेशनल लेवल का न्यूज़पेपर पढ़ना है और अगर आपकी अंग्रेजी ठीक ठाक है तो प्रयास करेंगे कि आप द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस में से किसी एक अखबार के टच में रहें थोड़ा सा। तो हम सामान्य तौर पर हिंदी के लिए जनसत्ता या दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण राष्ट्रीय संस्करण को ले सकते हैं और उसके अलावा हम प्रयास करेंगे कि आप द हिंदू अथवा इंडियन एक्सप्रेस जैसे अखबारों से भी थोड़ा बहुत टच बना करके रखें, क्योंकि हमको यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि हम भले ही हिंदी माध्यम के विद्यार्थी हैं और हिंदी माध्यम से तैयारी कर रहे हैं, हमारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं उसमें बहुत बड़ी संख्या अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थियों की है। तो कहीं पर भी हम कोई लूप होल नहीं छोड़ने वाले हैं और एक टीचर के तौर पर, एक संस्थान के तौर पर हम आपको ये लूप होल छोड़ने भी नहीं देंगे और इसी वजह से हम इसका समाधान भी आपके लिए लेकर आते हैं। क्या है समाधान? हमारी श्रृंखला मैगजीन जो है ये मंथली मैगजीन है, श्रृंखला समसामयिकी, जो हिंदी माध्यम और इंग्लिश मीडियम दोनों में उपलब्ध होती है। इसमें हम सभी बड़े अखबार यानी द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस और इसके अलावा सभी उच्च गुणवत्ता वाली मैगजीन्स के जो महत्वपूर्ण आर्टिकल्स हैं उनको कवर करते हैं। उनको उनमें से जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हैं या पीआईबी की वेबसाइट पीआईबी की वेबसाइट में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय पर होने वाली जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, उन सभी घटनाओं की कवरेज हम इस मैगजीन में करने का प्रयास करते हैं। ये मुख्य रूप से हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए बहुत लाभकारी मैगजीन है, क्योंकि अगर आप किन्हीं कारणों से दैनिक अखबारों की कवरेज करने में असफल रह जाते हैं या अंग्रेजी आपकी उतनी अच्छी नहीं है और आप अंग्रेजी माध्यम के अखबारों से उतना लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, तो हम आपको वही कंटेंट हिंदी में, वो भी बहुत फोकस्ड तरीके से मॉडिफाई करके, यानी एकदम से उसको यूपीएससी की तैयारी के लिए उस न्यूज को मॉडिफाई करके आपके लिए लेकर के आते हैं। तो आप इस मैगजीन के माध्यम से भी अपनी करंट अफेयर्स यानी हमारे प्रारंभिक परीक्षा के पहले टॉपिक की रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकते हैं। दूसरा है भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। भारत का इतिहास, जाहिर सी बात है कि हम प्राचीन कालीन प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक भारत के इतिहास तीनों की बात कर रहे हैं। तीनों को ही आपके यूपीएससी के सिलेबस में शामिल किया गया है। साथ ही भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन यानी हमारा जो स्वतंत्रता आंदोलन है उसको प्रमुखता दी जाती है। यानी जब आप प्रारंभिक परीक्षा का पेपर देखेंगे तो आपको दिखेगा कि ज्यादातर इतिहास के प्रश्न आधुनिक भारत के इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन वाले क्षेत्र से आ रहे होते हैं। प्रारंभिक और मध्यकालीन भारत से भी प्रश्न होते हैं, लेकिन मुख्य प्रश्न वहां पर आर्ट एंड कल्चर वाले टॉपिक से कवर हो रहे होते हैं। तो इस वजह से अब हम इसको, इन टॉपिक्स को, जो भी टॉपिक हैं इसको हम हमारी फैकल्टीज जो हैं, विशेषज्ञ फैकल्टीज जो इतिहास या भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अध्यापन में विशेषज्ञता रखते हैं, वो आपकी कक्षाएं लेंगे। साथ ही हम आपको स्टैंडर्ड क्लासरूम मटेरियल भी देंगे, क्लासरूम स्टडी मटेरियल भी देंगे। उसके अलावा हमारे जो नोट्स हैं वो गुणवत्ता में सर्वश्रेष्ठ श्रेणी के कहे जा सकते हैं, उन नोट्स से आप पढ़ सकते हैं। तो आप इन टॉपिक्स के लिए आ, हमारी जो कक्षाएं हैं उनको अटेंड करें, वहां से आपको लाभ प्राप्त होगा। भारत एवं विश्व का भूगोल, ये वो टॉपिक है जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। कल से मैं अपनी क्लासेस में यही टॉपिक शुरू करने वाला हूं। भारत और विश्व का भूगोल, विश्व का प्राकृतिक, सामाजिक और आर्थिक भूगोल, ये टॉपिक अत्यंत महत्वपूर्ण है। अत्यंत महत्वपूर्ण इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि ये टॉपिक और इसके साथ अगर हम एनवायरमेंटल स्टडीज को भी जोड़ दें तो हर साल कम से कम पच्चीस से पैंतीस प्रश्न केवल इसी टॉपिक से आ रहे होते हैं, जिसमें इंडिया का भूगोल, विश्व का भूगोल और उसके अलावा एनवायरमेंटल स्टडीज के जो प्रश्न हैं उनको शामिल किया जाता है। तो इस तरह से आप देखो तो एक बहुत बड़ा जो पेपर का भाग है वो केवल इसी टॉपिक से कवर हो रहा होता है। दूसरा है भारतीय राज्यतंत्र, शासन, संविधान, राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, लोकनीति, अधिकारों संबंधी मुद्दे। ये टॉपिक बेसिकली हम इसको पॉलिटी के नाम से जानते हैं, इंडियन पॉलिटी। इंडियन पॉलिटी का अर्थ हो गया कि हम संविधान और संविधान के आधार पर चलने वाली संवैधानिक व्यवस्था और संवैधानिक व्यवस्था से निकल करके आने वाली प्रशासनिक व्यवस्था का अध्ययन कर रहे होते हैं। मुख्य रूप से जो प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं वो संवैधानिक प्रावधानों से संबंधित होते हैं। कुछ संविधान, संवैधानिक समितियों, संवैधानिक आयोगों और संविधान को कार्य रूप प्रदान करने के लिए जो प्रशासनिक व्यवस्था स्थापित की जाती है या शासन और प्रशासन की व्यवस्था स्थापित की जाती है, उससे संबंधित प्रश्न होते हैं। ये भी अत्यंत महत्वपूर्ण भाग है क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि तीस से पैंतीस प्रश्न यहाँ पर आपको मिल रहे होते हैं, वैसे ही बीस से पच्चीस प्रश्न प्रतिवर्ष प्रारंभिक परीक्षा में इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस से होते हैं। तो ये दोनों ही टॉपिक अत्यंत महत्वपूर्ण हो गए। इसी तरह से अगर हम इतिहास की बात करें तो आपको आठ से पंद्रह के आसपास प्रश्न इससे भी मिल जाते हैं। तो आप देखेंगे कि आपको एक, एक वेटेज भी मैं आपको कंपैरेटिव या रिलेटिव वेटेज भी बताता चलता हूं। इसके बाद इकोनॉमी एंड सोशल डेवलपमेंट, सतत विकास, गरीबी, समावेशन, जनसांख्यिकी, सामाजिक क्षेत्र में की गई पहलें इत्यादि।
बेसिकली इसमें हम इकोनॉमिक्स एंड सोशल डेवलपमेंट का टॉपिक देखते हैं। ये टॉपिक भी आपकी प्रारंभिक परीक्षा का तीसरा सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है। अगर हम देखें तो हमको इसमें हर साल अठारह से पच्चीस के आसपास प्रश्न मिल रहे होते हैं। इसके बाद आ जाता है पर्यावरणीय पारिस्थितिकी, जैव विविधता, जलवायु परिवर्तन, दस से बारह प्रश्न और कभी-कभी इससे भी ज्यादा प्रश्न आपको इस टॉपिक से मिलते हैं जो हमने ज्योग्राफी के साथ इंटीग्रेट करके तैयारी करनी है और इसी वजह से मैंने वहां पर ही इसे ऐड कर लिया था। और सामान्य विज्ञान, सामान्य तरीके से देखा गया है कि सामान्य विज्ञान से कोई भी डायरेक्ट प्रश्न नहीं पूछा जाता है प्रारंभिक परीक्षा में, लेकिन फिर भी प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी में हमको सबसे ज्यादा जिन विषयों का ध्यान रखना है वो हमारे ये तीन विषय हैं, है ना। क्योंकि अगर आप इन विषयों को ध्यान से देखें तो आपको एक पैटर्न समझ में आ जाएगा, और वो क्या है, वो ये है कि तीस, बीस, पचास और बीस, सत्तर। अगर हम सेवेंटी का क्राइटेरिया लेकर ना भी चलें तो कम से कम हम ये मान सकते हैं कि पचपन से लेकर के पैंसठ के आसपास प्रश्न केवल इन तीन विषयों से आ रहे हैं, जिसमें ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमी शामिल है। ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स से ही तीन विषयों से आ रहे हैं हमारे पचपन से पैंसठ प्रश्न। अगर हम इन विषयों की तैयारी पर ही बहुत ध्यान से फोकस कर लें तो हम प्रीलिम्स को बहुत आसानी से क्वालिफाई कर पाते हैं, ठीक है। और हमारा मेन फोकस भी यही होता है, क्योंकि तैयारी जो है वो एक एक स्ट्रैटेजी के साथ की जाती है। बहुत सारे विद्यार्थी सिर्फ इसीलिए असफल रह जाते हैं क्योंकि उन्होंने तैयारी तो बहुत अच्छी की है, लेकिन उनके सामने कोई बहुत अच्छा मार्गदर्शन नहीं रहा है और इस वजह से उनकी तैयारी उस सही दिशा में नहीं जा पाई जिस दिशा में जाकर के वो सफलता प्राप्त कर सकते थे। तो मेहनत करने के साथ साथ जाहिर सी बात है कि जब आप इस परीक्षा का चयन कर रहे हैं तैयारी के लिए या इस परीक्षा को अपना लक्ष्य बना रहे हैं, तो मेहनत करने का तो आपने एस्पिरेशन पहले से ही आपने अंदर महसूस किया है, लेकिन दूसरी तरफ ये एस्पिरेशन मोटिवेशन के साथ साथ एक राइट स्ट्रेटजी, राइट पाथ, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो हम अपनी पूरी तैयारी में, और जब हम आपका मार्गदर्शन कर रहे होंगे और जब हमारी फैकल्टी टीम आपका मार्गदर्शन कर रही होगी, हमारा मुख्य फोकस इसी पर होगा कि आपको अन्य सामग्रियां जो उच्च स्तरीय उपलब्ध कराई जाएंगी वो तो होंगी ही, साथ में आपको एक सक्रिय मार्गदर्शन और सही रास्ता दिखाने की जो हमारी कोशिश है ये भी जारी रहे। तो अगर हम सिर्फ इन तीन विषयों पर बहुत ज्यादा फोकस करें तो हम आराम से प्रारंभिक परीक्षा क्वालिफाई कर लेते हैं। और हम हमारे यहाँ पर इन सभी विषयों की, केवल ना केवल ये तीन विषय बल्कि इस पूरे सिलेबस में लिखी हुई सभी विषयों के विशेषज्ञ फैकल्टी उपलब्ध हैं और जब आप उनसे पढ़ेंगे आपको खुद ही पता चलेगा या खुद ही आपको समझ में आएगा कि हम किस गुणवत्ता का वादा आपसे कर रहे हैं और हम डिलीवर करने वाले हैं। चलिए, तो ये तो हो गया जीएस वन का सिलेबस, और इसके बाद हम चलेंगे जीएस टू यानी कि सी सैट के पेपर के बारे में देखते हैं।
सी सैट के पेपर को अगर आप ध्यान से देखो तो इसमें आपको पहला टॉपिक मिलता है बोधगम्यता यानी कॉम्प्रीहेंशन। अब जिन विद्यार्थियों ने पहले सी सैट का पेपर देखा है वो तो इसको समझ रहे होंगे कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन अगर आपने पहले सी सैट का पेपर नहीं देखा है तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि बोधगम्यता का अर्थ है कि किसी एक कथानक को या एक नोट को या एक पैराग्राफ को पढ़ करके आप कितनी जल्दी उसका जो मीनिंग है, उसका जो सारांश है, उसको ग्रास्प कर पाते हो। इसी बात का परीक्षण करने के लिए प्रश्न पत्र में आपके कई सारे छोटे छोटे पैसेजेस होते हैं, छोटी छोटी कहानियां लिखी होती हैं और उससे संबंधित प्रश्न होते हैं। इस बात को चेक किया जाता है या टेस्ट किया जाता है कि आप कितनी तेजी से पढ़ करके और उस प्रश्न का उत्तर दे पाते हैं। बोधगम्यता बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए भी क्योंकि सिविल सर्विसेज में या सिविल सर्वेंट बनने के बाद जब आप चयनित हो जाते हैं तो बोधगम्यता आपके कार्य का एक हिस्सा होता है। आप ध्यान दीजिएगा कि सिविल सेवा परीक्षा में हर विषय केवल वही शामिल किया गया है जो आपके लिए भविष्य में कार्य क्षेत्र में आपके कार्यों से संबंधित है या कार्य की प्रणाली से संबंधित है। जैसे आपको लग सकता है कि ये क्या है बोधगम्यता पैसेजेस, ये तो हम क्लास एट क्लास नाइन में करते थे, अनसीन पैसेजेस देखते थे, क्वेश्चन आंसर करते थे। यहाँ पर मकसद आपसे कोई रॉकेट साइंस का परीक्षण करना नहीं है, बल्कि यहाँ पर मकसद है आपके मस्तिष्क की उस क्षमता का परीक्षण करना जो आगे चयनित होने के बाद आपके कार्यों में आपकी मदद कर पाएगी। तो बोधगम्यता में बेसिकली यही होता है कि आपको एक पैसेज दिया जाएगा, उससे संबंधित एक प्रश्न दिया जाएगा, और क्योंकि UPSC का पेपर है, जाहिर सी बात है समय आपके पास बिल्कुल नहीं होगा कि आप एक ही पैसेज को दो तीन बार पढ़ पाए। तो हम बोधगम्यता को विकसित कैसे करते हैं? इसको हम करते हैं रीडिंग हैबिट के माध्यम से, और साथ में हमारी जो विशेषज्ञ टीम है उसमें जो टीचर आपकी ये क्लास लेंगे वो आपको सिखाएंगे कि कॉम्प्रिहेंशन को कैसे सॉल्व किया जाता है। दूसरी तरफ संचार कौशल सहित अंतर्वैयक्तिक कौशल, संचार कौशल आज सफलता का सबसे बड़ा पैमाना माना जाता है। जब हम समाज के अन्य लोगों से इंटरैक्ट करने की कैपेबिलिटीज डेवलप करते हैं, जब हम प्रभावशाली तरीके से अपने सामने खड़े व्यक्ति पर अप, व्यक्ति तक अपनी बातें पहुंचा सके और अपने मकसद के अनुसार उसको प्रभावित करने की क्षमता रखें, तो हम इसे संचार कौशल या उच्च गुणवत्ता वाला संचार कौशल कहते हैं। सिविल सेवा में संचार कौशल एक महत्वपूर्ण लक्षण के तौर पर स्वीकार किया जाता है। इसी संचार कौशल से संबंधित प्रश्न होंगे जिसमें तर्क वितर्क है ना, रीजनिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, सिलोगिज्म के क्वेश्चंस होते हैं, तो ये सारे प्रश्न जो है वो इस टॉपिक के अंतर्गत आपसे पूछे जाते हैं। तार्किक कौशल, विश्लेषण विश्लेषणात्मक क्षमता, निर्णय क्षमता, समस्या का समाधान, आपको छोटे छोटे केसेस दे करके समस्याओं के समाधान के बारे में प्रश्न पूछा जाएगा, और सामान्य मानसिक योग्यता यानी थोड़ी बहुत अर्थमेटिक के क्वेश्चंस होंगे, हल्की फुल्की सी गणित के प्रश्न होंगे जो आपको करने होंगे। पिछले वर्ष देखा गया कि सी सैट का पेपर जो है वो बहुत कठिनाई वाले स्तर पर था।
तो विद्यार्थी बहुत परेशान हो गए, विद्यार्थियों को लगने लगा कि यूपीएससी की तैयारी में अब सबसे महत्वपूर्ण तैयारी का भाग तो सीसैट हो गया है। लेकिन आप निश्चिंत रहें, आयोग कभी कभी प्रश्नों की प्रकृति में ऐसे बदलाव करता रहता है ताकि विद्यार्थी किसी एक पैटर्न को पकड़ करके और लापरवाह ना हो जाए। तो उसी लापरवाही को दूर कराया गया है पिछले साल के पेपर में। इस साल आप निश्चिंत रहें, इस वर्ष का पेपर सामान्य स्तर का होना अपेक्षित है और आगे भी ऐसे ही होगा। लेकिन अगर इसमें कठिनाई का स्तर बढ़ भी जाता है तो आप अपनी तैयारी में कहीं पर भी कोई कमी ना रहने दें, क्योंकि हमें क्या पता या आपको क्या पता कि अगले साल पेपर किस स्तर का होगा, क्योंकि सिलेबस आपके हाथ में है। ठीक है, यूपीएससी ने आपको सिलेबस बता दिया है, यूपीएससी ने परीक्षा का पैटर्न बता दिया है, तो फिर हमें किस बात की चिंता है? हम तो उस परीक्षा पैटर्न पे यूपीएससी के दिए हुए सिलेबस को तैयार करेंगे और तैयार करके अच्छी तैयारी के साथ परीक्षा में जाएंगे और सफलता प्राप्त करेंगे। तो हमारा विजन बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि परीक्षा पैटर्न में परीक्षा का प्रश्न पत्र सरल हो या कठिन हो, इससे हमें बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। हम अपनी तैयारी को उस लेवल पर रखेंगे कि पेपर चाहे इजी हो चाहे वो टफ हो, हम क्वालिफाई करने के लिए तैयार हैं। तो ये तो हो गई प्रारंभिक परीक्षा की बात। और फिर हम देखेंगे जो हमारा मेंस का एग्जाम है, मेंस की तैयारी है, मेंस की परीक्षा है। चलिए मुख्य परीक्षा में अगर हम देखें, मुख्य परीक्षा के प्रणाली को देखें तो हमने पहले ही चर्चा की थी कि तीन सौ नंबर का तीन सौ अंकों के दो पेपर सबसे पहले आपको देने होते हैं, जिनमें से एक अंग्रेजी भाषा का प्रश्न पत्र है और दूसरा हिंदी या संविधान की अनुसूची आठ में शामिल कोई भी भाषा। अनुसूची आठ में भारत भारत की स्वीकृत संवैधानिक रूप से स्वीकृत भाषाएं, जो मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं, उनको रखा गया है। तो उन भाषाओं में से किसी भी भाषा को, अब जाहिर सी बात है मैंने कहा था कि हम सब हिंदी भाषी हैं तो हम हिंदी को ही चुनेंगे। ये दोनों ही पेपर क्वालिफाइंग होते हैं, यानी इनमें आपको तैंतीस प्रतिशत अंक ला करके और इसको क्वालिफाई करना होता है, यानी लगभग तीन सौ में से पचहत्तर अंक लाने होते हैं आपको। पचहत्तर अंकों के साथ आप इसको क्वालिफाई कर लेते हैं। यहाँ पर ध्यान रखना है कि अगर आप ये दो पेपर क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं तो इन किसी भी पेपर की कॉपी आपकी चेक नहीं कराई जाएगी, यानी आपको इनके मार्क्स तक नहीं उपलब्ध कराए जाएंगे या नहीं पता चलेगा कि आपको कितने अंक आए हैं। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है, सरल है, बहुत आसानी से क्वालिफाई हो जाता है, लेकिन फिर भी हर साल सैकड़ों ऐसे विद्यार्थी होते हैं जो कंपलसरी पेपर्स में फेल भी होते हैं। तो आपको किसी भी तरह से लापरवाही नहीं करनी है। कंपलसरी भले ही थोड़ा बहुत तैयारी के साथ जाएं, लेकिन पढ़ करके जाएं। दूसरी चीज, फिर हम आते हैं मुख्य परीक्षा के मुख्य भाग की तरफ। पहला आपको बताया ही था मैं, निबंध का पेपर होता है। दूसरा सामान्य अध्ययन वन है, जिसमें भारतीय विरासत, संस्कृति, विश्व का इतिहास, भूगोल तथा समाज के प्रश्न पूछे जाते हैं। आप देख रहे हो ना कि एक ही पेपर में कई सारे विषयों का समावेश है, यानी आपको Indian heritage, culture, world history, ज्योग्राफी और सोसाइटी सभी विषयों से संबंधित तैयारी करनी होगी और तैयारी का स्तर बहुत अप्लाइड रखना होता है। यूपीएससी की खास बात है कि हम सिर्फ रट करके नहीं जा सकते, हम सिर्फ एक सामान्य से स्टडी मटेरियल से पढ़ करके और ये उम्मीद करें कि हम पास हो जाएंगे या हम यूट्यूब में कोई वीडियो दो चार देख करके ये उम्मीद करें कि हम बहुत आसानी से क्वालिफाई कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यूपीएससी आपके एक एक लेवल ऑफ थिंकिंग को चेक कर रहा होता है, एक थॉट प्रोसेस को चेक कर रहा होता है। जब तक आप कॉन्सेप्चुअली बहुत साउंड नहीं होते हैं इन विषयों को लेकर के, तब तक आपको परीक्षा के प्रश्नों के उत्तर लिखने में थोड़ी सी कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। दूसरा पेपर में शासन व्यवस्था, संविधान, राज व्यवस्था, सामाजिक न्याय और अंतर्राष्ट्रीय संबंध जैसे विषय पर प्रश्न पूछे जाते हैं। I R जो कि आप अखबारों से कवर करते हैं, जब आप the Hindu, Indian express जैसे कुछ अच्छे अखबारों के इंटरनेशनल पेज को दैनिक स्तर पर कवर कर रहे होते हैं तो आपको एक कॉन्सेप्ट बन जाता है आपके मस्तिष्क में कि किसी भी अन्य देश के साथ या वैश्विक स्तर पर हमारा स्थान क्या है, हमारा अन्य देशों के साथ संबंध क्या है, हमारे द्विपक्षीय संबंध क्या है और हमारे बहुपक्षीय संबंध क्या है। इन्हीं से संबंधित हमारे इस पेपर में प्रश्न आते हैं जो आपको करने होंगे। सोशल जस्टिस, पॉलिटी, ये सब चीजें तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं ही। थर्ड पेपर में आपसे टेक्नोलॉजी से संबंधित प्रश्न होता है, इकोनॉमी, आर्थिक विकास, जैव विविधता, पर्यावरण सुरक्षा और आपदा प्रबंधन से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। फोर्थ पेपर में आपको नीति शास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिवृत्ति, अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न पत्र। देखिए, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया ना कि जिस तरह से निबंध का पेपर आज आपके सिलेक्शन और आपकी रैंक निर्धारण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, उसी प्रकार से प्रश्न पत्र पांच या जिसको सामान्य अध्ययन चार कहा जा रहा है, एथिक्स का पेपर, ये भी उसी प्रकार से आपकी सफलता को निर्धारित करता है। कुल मिला के कहा जा सकता है कि एस्से का पेपर प्लस एथिक्स का पेपर, ये दो पेपर आज आपकी रैंक और सक्सेस को डिटरमाइन करने के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट हैं। कैसे? कि क्योंकि इनमें रेंज बहुत ज्यादा है, इनमें रेंज बहुत है। जैसे कि आप देखो कि तीन सौ का एस्से है, इस तीन सौ के एस्से में कुछ लोगों को पचहत्तर मार्क्स आ रहे हैं तो कुछ लोग दो सौ पच्चीस तक जा रहे हैं। अब ये गैप बहुत ज्यादा है, जबकि जीएस के पेपर्स में इतना गैप नहीं होता। जीएस के पेपर में एक बच्चे को अगर एक सौ पच्चीस आ रहा है, दूसरे को एक सौ तीस आ जाएगा, तीसरे को एक सौ बीस आ जाएगा, दो चार पांच अंकों का फर्क होता है। लेकिन ये दो पेपर ऐसे हैं जिसमें रेंज बहुत ज्यादा है मार्क्स की। तो एक विद्यार्थी जो बॉटम में है वो यहाँ है, एक विद्यार्थी जो टॉप में है वो यहाँ है, और बाकी सब इनके बीच में है। तो ये रेंज इतनी ज्यादा है कि अगर आप यहाँ पर बॉटम की तरफ है तो आपकी रैंक नीचे आ जाएगी, यहाँ पर अगर आप टॉप की तरफ है तो आपकी रैंक बहुत ऊपर जाएगी। सेम एसए में, सॉरी सेम एथिक्स में भी है। ढाई सौ नंबर के एथिक्स में कुछ लोगों को नब्बे पचानवे आ रहा है तो कुछ लोगों को एक सौ पैंसठ, एक सौ पचहत्तर यहाँ तक मार्क्स मार्क्स मिल रहे हैं।
यहां पर भी आप देखोगे तो आपको रेंज बहुत ज्यादा दिखाई देगी, है ना, और इसी रेंज की वजह से ये भी अगर बॉटम साइड में है तो ये आपको नुकसान पहुंचाएगा और अगर ये अप साइड में है तो ये आपको लाभ पहुंचाएगा। ये दोनों ही पेपर ऐसे हैं जिनमें अगर आप बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे तो आपके अगर इन तीन जी एस के पेपर में कोई कमी रह भी जाती है तो वो इसको कवर करने के लिए इन पेपर्स के मार्क्स तैयार बैठे हुए हैं, आपको सिलेक्शन दिला देते हैं। तो सामान्य तौर पर हम जी एस के पेपर्स में इन सभी विषयों का अध्ययन करते हैं, लेकिन इसके साथ ही यूपीएससी आपसे क्या चाहता है कि आप एक ऑप्शनल पेपर भी तैयार करें, आप एक वैकल्पिक प्रश्न पत्र भी तैयार करें, वैकल्पिक विषय भी तैयार करें, जिससे दो पेपर आपसे ढाई सौ ढाई सौ ढाई सौ अंक के लिए जाएंगे, यानी पांच सौ नंबर का एक ऑप्शनल पेपर। ये ऑप्शनल पेपर कई हो किसी भी विषय में हो सकता है। आपको मैंने बताया ही था कि एक पूरी सूची है विषयों की जिनमें से आप कोई भी विषय चुन सकते हैं और कोई बंधन नहीं है, कोई बंधन नहीं है कि ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट को चुने, कोई बंधन नहीं है कि पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो उस विषय में। आप तो किसी भी विषय से किसी भी बैकग्राउंड से आए हो, आप यहाँ पर इस सूची से कोई भी विषय चुन सकते हैं। सामान्य तौर पर हमको विषयों का चुनाव करते समय कुछ पैरामीटर्स पे ध्यान रखना होता है। क्या चीजें? पहली चीज तो हम प्रयास करें कि ऐसा विषय चुने जिसमें हमारी रुचि हो। बेहतर है कि अगर हमने ग्रेजुएशन में जो विषय पढ़ा है अगर उससे मिलता जुलता कोई विषय हो तो हम उसमें ज्यादा कंफर्टेबल रहेंगे। लेकिन सिर्फ यही क्राइटेरिया पर्याप्त नहीं है, बल्कि हमको यह भी देखना होता है कि पिछले चार पांच वर्षों में इस विषय की यूपीएससी मुख्य परीक्षा में अंक प्राप्त करने की दृष्टि से परफॉर्मेंस कैसी रही है। अगर हम ऐसा विषय देख रहे हैं जिसमें अंक ही नहीं आ रहे हैं या जिसमें से चयनित होने वाले विद्यार्थियों की संख्या बहुत कम है, तो हमें एक बार पुनर्विचार कर लेना चाहिए। लेकिन अगर वो विषय अच्छा परफॉर्म भी कर रहा है और हमने बैकग्राउंड में भी पढ़ा हुआ है और हमारी रुचि भी है उसमें, तो फिर वो विषय हमारे लिए बिल्कुल परफेक्ट है, हमको उस विषय को चुन लेना चाहिए। वैकल्पिक विषय क्या अंक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, है ना, क्योंकि ये तो जो आपके विषय थे ये तो एक हजार अंकों का था और ये पांच सौ अंक यानी इस पूरे जीएस का पचास परसेंट तो यही कवर कर रहा है, तो इस वजह से इसकी तैयारी बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। Shrinkhla IAS में हम बहुत सारे वैकल्पिक विषयों की तैयारी का भी प्रबंध करते हैं। अभी आपको सामान्य तौर पर समाजशास्त्र के वैकल्पिक विषय, भूगोल के वैकल्पिक विषय, राजनीति विज्ञान एन I R यानी पी एस I R का वैकल्पिक विषय और उसके साथ साथ आपको इतिहास के वैकल्पिक विषय के विकल्प उपलब्ध हैं। आप यहां से तैयारी कर सकते हैं और उसके अलावा हम आगे अन्य विषयों को भी इस सूची में शामिल करने वाले हैं। तो हम एक कंप्लीट पैकेज आपके लिए उपलब्ध कराने की तैयारी में हैं। इस तरह से अगर आप देखोगे तो आपको मुख्य परीक्षा सत्रह सौ पचास अंकों की मिलेगी और इसके बाद जब हम इसमें दो सौ पचहत्तर अंक का इंटरव्यू जोड़ देंगे या साक्षात्कार के मार्क्स जोड़ देंगे तो इस तरह से ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएंगे दो हज़ार पच्चीस अंक, यानी ये है पूर्णांक। लेकिन अब इसमें से बात आती है प्राप्तांक की। सामान्य तौर पर देखा गया है कि एक हज़ार के आसपास अगर आप अंक लाते हैं तो आप क्वालिफाई हो जाते हैं इंटरव्यू के लिए। बल्कि ये कहा जाए कि अगर एक हज़ार के आसपास आप अंक लाते हैं तो आप तो फाइनल सिलेक्शन के लिए बिल्कुल योग्य हो जाते हैं। लेकिन यहाँ फिर भी ध्यान देना है कि पिछले वर्षों में कट ऑफ में बहुत तेजी से गिरावट आई है। प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ में भी बहुत तेजी से गिरावट आई है और मुख्य परीक्षा के कट ऑफ में भी बहुत तेजी से गिरावट आई है। तो अभी सामान्य तौर पर हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि अगर आप इस पूरे अंक में से, यानी दो हज़ार पच्चीस अंक में से, अगर इसमें से सिर्फ आप आठ सौ पचास मार्क्स भी ले आते हैं, ठीक है, तो आपकी इंटरव्यू कॉल तो कंफर्म है, ठीक है। और ये बहुत ज्यादा अंक नहीं है, है ना, ये बहुत सामान्य से अंक है जो आप ठीक ठाक सी अच्छी तैयारी, अगर जिसको हम अच्छी कहते हैं वैसी तैयारी करके जा रहे हैं, आपको अच्छी राइटिंग प्रैक्टिस है, आपके कॉन्सेप्ट बड़े क्लियर से हैं, ठीक है, आपको अच्छा मार्गदर्शन प्राप्त हुआ है और एक साल का आपने डेडिकेटेड समय लगाया हुआ है UPSC की तैयारी में, तो निश्चित तौर पर आप साढ़े आठ सौ से एक हजार के बीच अंक ले आते हैं, जो आपकी सफलता को गारंटीड बना देता है। गारंटीड हो जाती है सफलता कि किसी न किसी अच्छी रैंक में आप चयनित हो चुके होंगे। आजकल तो प्रारंभिक परीक्षा के मार्क्स भी लगातार घटते जा रहे हैं। अब तो ये पचहत्तर से अस्सी के बीच या पचासी के बीच आप अगर मार्क्स ले आते हो, यानी इतने कम मार्क्स, अब ये बहुत कम मार्क्स है। पचहत्तर मार्क्स का मतलब होता क्या है कि आप सैंतीस के आसपास क्वेश्चन कर रहे हो, सैंतीस क्वेश्चन या अड़तीस क्वेश्चन। कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि आप अगर अड़तीस से लेकर के पैंतालीस के बीच करेक्ट आंसर करते हैं तो बहुत संभावना है कि आप प्रारंभिक परीक्षा क्वालिफाई कर लेते हैं। प्रारंभिक परीक्षा क्योंकि एक क्वालिफाइंग एग्जाम है, आपको इसमें बहुत उत्कृष्ट प्रदर्शन करने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ी सी स्ट्रेटेजी यूज करें, थोड़ा सा अपना नॉलेज यूज करें, बाकी हम आपको बताएंगे ही कि प्रारंभिक परीक्षा पास करने के लिए या उसको क्वालिफाई करने के लिए कितनी पढ़ाई करनी है, कितनी स्ट्रेटेजीज यूज करनी है और किस तरह से हम अपना संपूर्ण प्रदर्शन करके और क्वालिफाई कर सकते हैं इस परीक्षा को। ये सारी चीजें हम आपको सिखाने वाले हैं। तो ये तो है पूरा का पूरा हमारा एग्जाम का पैटर्न। मुझे उम्मीद है कि आप सब समझ गए होंगे कि परीक्षा की तैयारी में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज की क्लास में हम वैसे इतना ही करने वाले हैं और कल से जो हम शुरू करने वाले हैं, मैं आपको मिलूंगा तीन बजे से लेकर के चार बजे तक प्रतिदिन, जिसमें हम पढ़ रहे होंगे भारत और विश्व का भूगोल, ठीक है। तो हमारा जो कल से टॉपिक होगा वो होगा भारत एवं विश्व का भूगोल, है ना, geography of India and the world.
ठीक ना। अब देखिए, हम आपको बताना चाहेंगे कि हम पूरे कोर्स के दौरान जो भी विद्यार्थियों ने ज्वाइन कर लिया है और जो ज्वाइन करने वाले हैं वो सभी ध्यान दें कि हम पूरे एक वर्ष के कोर्स के दौरान आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। हम आपसे बहुत मेहनत करवाने वाले हैं। हम आपको प्रतिदिन क्लास के अलावा एक असाइनमेंट देंगे। हर दिन क्लास के बाद आपको कुछ एमसीक्यूज एमसीक्यूज के क्वेश्चंस मिलेंगे जो आप प्रारंभिक परीक्षा की प्रैक्टिस के लिए इस्तेमाल करेंगे। जैसे ही हम टॉपिक कवर करेंगे आपका टेस्ट प्रारंभ हो जाएगा और ये टेस्ट वीकली बेसिस पर चलता रहेगा, तो हम वीकली टेस्ट भी लेंगे आपसे। और आप यकीन करें कि आपको कहीं पर भी रिलैक्स होने का मौका नहीं दिया जाएगा। आपको पूरी तरह से डूब करके इस कोर्स को करना होगा, पूरी तरह से अपना जो समय है वो इस कोर्स में लगाना होगा। पूरी तरह से आपको एक साल का समय यूपीएससी की तैयारी पर समर्पित करना होगा, ताकि हम इंश्योर कर पाए कि जब आप इस एक साल की तैयारी के बाद जब परीक्षा में बैठेंगे तो आप निश्चित सफलता को प्राप्त कर सके। तो आप बिल्कुल तैयार रहेंगे कि हम क्लासेस भी बहुत गुणवत्तापूर्ण कराने वाले हैं, उसके अलावा आपको प्रतिदिन के असाइनमेंट्स भी देने वाले हैं, आपको टेस्ट भी देने होंगे, आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी होगी और ये सारे कार्य ही हम कल से प्रारंभ करने वाले हैं। तो बिल्कुल आप कमर बांध लीजिए, तैयार हो जाइए कि हमको इस पूरी परीक्षा की तैयारी के लिए बहुत मजबूती से तैयार रहना है, बहुत मजबूती से मेहनत करनी है और एक साल के अंदर आप देखेंगे कि कैसे आप में बहुत ज्यादा परिवर्तन आता है, कैसे आप में कॉन्फिडेंस बढ़ चुका होता है और कैसे आप इस परीक्षा को बहुत आसानी से क्वालिफाई कर लेते हैं। तो इसमें हमको ध्यान रखना है कि हमें कल से अपना स्टडी प्लान रेडी करना है, जिसमें हम डेली एनसीईआरटी रीडिंग का भी प्लान रखेंगे, डेली न्यूज़पेपर रीडिंग का भी प्लान रखेंगे, ठीक है, डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस का भी प्लान रखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने का भी प्लान रखेंगे, है ना, कि पीवाईक्यूज भी देखने हैं हमें, अपने डाउट्स भी प्रिपेयर करने हैं, क्योंकि अगले दिन क्लास के साथ ही या क्लास के जस्ट बाद आपको डाउट क्लियरिंग सेशन भी मिलेगा। तो आप अपने डाउट्स भी मैसेज करके, हमारी क्लासेस जो है ऑनलाइन माध्यम में भी इंटरेक्टिव है, तो आप अपने डाउट्स भी यहाँ क्लियर कर सकते हैं। तो जितना आप पढ़ेंगे उतने डाउट्स आएंगे और डाउट्स क्लियर करेंगे, ताकि आप इस क्लास का पूरा लाभ उठा सके, हमारी जो विशेषज्ञ फैकल्टी टीम है उनके ज्ञान का पूरा लाभ उठा सके। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब इसमें पार्टिसिपेट करेंगे बहुत एक्टिवली और हम इसका परिणाम लगातार आप में बदलाव के रूप में देखेंगे, आपकी सफलता की तरफ आपके बढ़ते हुए कदमों के रूप में देखेंगे। एक चीज यहाँ पर मैं और बताना चाहूंगा कि ये जो पूरे हमारा जो पूरा ये यूपीएससी फाउंडेशन का ऑनलाइन कोर्स है, इस कोर्स में एक बहुत ही खास बात है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि इस कोर्स को बनाते समय, डिजाइन करते समय हम इस बात का ध्यान रख रहे हैं कि ये न केवल कम फीस में आपको बहुत उच्च गुणवत्ता की जो अध्ययन सामग्री है, क्वालिटी लेक्चर्स हैं, वीडियो लेक्चर्स हैं, ये प्रोवाइड कराए जाएं, ये तो हम करने ही वाले हैं। साथ ही हम इसमें जो इंदौर में रहने वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए एक विशेष सुविधा भी दे रहे हैं। इंदौर में रहने वाले विद्यार्थी हमारी लाइव क्लासेस के दौरान हमारे रिकॉर्डिंग स्टूडियो में बैठ करके भी क्लास कर सकते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य ये है, अच्छा उस, उसके लिए उन, उनसे कोई अतिरिक्त शुल्क नहीं ली जाएगी, जो शुल्क हमारे कोर्स की है वही दे करके वो यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस के दौरान बैठ करके पढ़ सकते हैं। ऐसा किया क्यों गया है? ताकि वो ऑफलाइन कोर्सेज का जो पूरा लाभ है वो ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करके भी प्राप्त कर पाए। बाकी जो हमारे दूसरे राज्यों में बैठे हुए या दूसरे शहरों में बैठे हुए विद्यार्थी हैं उन्हें भी चिंता की कोई जरूरत नहीं है। हमारी क्लासेस बहुत इंटरैक्टिव होने वाली हैं। आपकी सारी शंकाओं का समाधान करने के लिए हम तैयार बैठे हैं, हमारी पूरी टीम तैयार बैठी है और हम अगली कक्षाओं में आपसे मिलते रहेंगे। आप लगातार हमारी कक्षाएं अटेंड कीजिए और मेहनत के लिए तैयार हो जाइए। चलिए आज हम इतना ही करने वाले हैं और इसके बाद आपको एक और क्लास मिलेगी पांच बजे से छह बजे तक के लिए, तो नेक्स्ट क्लास भी जरूर अटेंड करें और फिर हम कल से रेगुलर अपने कोर्सेज को शुरू करते हैं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।